शिवराज के बाद कौन? मद्धिप्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री और बर्तमान में विदीशा संसदिय सीट से संसद और देश के क्रिशी मंत्री के साथ पंचात ग्रामेन विकास मंत्री की जिम्मधारी सम्हालने वाले शिवराज सिंग्चोहान प्रदेश से अब देश की राजनीती में एक बार फिर से कदम रख चुके हैं प्रदेश सरकार चुलाने का नुभव रखने वाले शिवराज अब केंद्र में एहम जिम्मधारी सम्हालते नजर भी आ रहे हैं लेकिन इसके साथ ही शिवराज सिंग्चोहान और उनकी विधान सभा सीट को लेकर भी अब सवाल खड़े होने लगे हैं सवाल ये कि आप शिवराज के बाद है कौन जी हाँ सवाल है बुद्री विधान सभा सीट को लेकर जहां से शिवराज चुने गए शिवराज अभी बुद्री विधान सभा सीट से विधायक हैं और जाहिर है कि केंद्र में पहुंच जाने के बाद अब उन्हें विधान सभा की सीट को खाली करना पड़ेगा, यानि कि अपना इस्तीफा विधान सभा की सदिस्था से देना होगा, फिर अब शिवराज सिंग चोहान के बाद बुद्मी सीट का नित्रित्व कौन करेगा, क्या वो घड़ी आ गई जब कार्तिके चोहान की ओफिशियल लॉंचिंग हो जाएगी, दरसल ये संभावना इसलिए भी बन रही है, क्योंकि कार्तिके चोहान पार्टी के लिए लगातार सक्रिय रूप से काम करते देखे गए हैं, लाइम लाइट से दूर, शिवराज सिं की भूमिका में रहे उनके पितार याने शिवराज पूरे प्रदेश का दोरा कर चुनावा प्रचार में लगे हुए थी, लेकिन फिर भी कार्तिके ने अपने आपको साबित किया और यहां बड़ी जीत को बरकरा रखा, ऐसे में उनकी दावीदारी में भी दम आ चुका है लेकिन शिवराज के बेटे कार्तिके ही मैदान में हूँ ऐसा भी नहीं है, शिवराज के लिए जिन्होंने सीट छोड़ दी याने की विदिशा के पूर्वसांसर रमाकांत भारगव भी यहां से दावेदारों में से एक हो सकते हैं और इसके पीछे के कारण की अगर बात क है क्योंकि भारगव उम्र में सत्तर प्लस के हो चुके हैं, राजनीती में सकरेता के लिहाज से चार से पांच साल का बक्त उनके पास है और ऐसे में यह हो सकता है कि शिवराज भी भारगव को ही उपचुनाव के लिए रड़ाना चाहें, हाला कि सिर्फ दो नाम हुआ ऐसा उनके सोला साथ से अध्यक्ष हैं, रगुणात भाटी जुसी होर जिले के पूर्व अध्यक्ष हैं, और साथ ही साथ गुरु प्रसाद शर्मा जो नसरुल्ला गंच के रहने वाले हैं और वन विकास निगम के पूर्व अध्यक्ष हैं, यह सभी शिवराज सुग चुहान क गुड लिस्ट के नेता हैं, और ऐसे में हो सकता है कि इन में से किसी एक के नाम पर मुहर लग चाहें, हाला कि जहां तक कि करतिके चुहान के बात है, तो कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि पार्टी परिवारवाद से दूरी बनाए रखना चाहे की, और इसलिए उनकी दाव सिंग चुहान की पतनी अनीता नागर सिंग चुहान को टिकट दिया और उन्होंने जीत भी दर्ज कर ली, तो माना ये जा रहा है कि पार्टी इस धार्णा को भी तोड़ चुकी है, दूसरी तरफ किरार और भाकर समाज को साधने के लिए भी पार्टी ये फैसला कर सकती है कि बुद्नी सीट से कार्टी के चहान को मैदान में उतारा जाए